एकदम डारेक बोलू, दिल से बोलू, आज अपने एक इनसान होने पर शरम सी आ रही है एक प्यारी सी छोटी सी छुटी बिताए अपने फैमिली के साथ केप ताउन से लोटा बहुत मन से आप सभी को नए साल की मुबारख बात दी अपनी बेटी को गोध में उठाए एरपोर्ट से निकली रहा था कि टीवी पर कुछ न्यूज आ रहे थी, वहाँ नजर पड़ी बैंगलोर में नए साल के जशन में कुछ लोगों का वैशियत सा नाच देखा खुले आम सड़क पर उसे देखकर पता नहीं आप लोगों कैसा लगा बैगॉड लेकिन मेरा खून खौल उठा है एक बेटी का बाप हूँ और ना भी होता तो शायद यही कहता कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई हख नहीं है और सबसे ज़्यादा शरम की बात पता क्या है कुछ लोग रहा चलते किसी लड़की की हैरस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की आउकात रखते हैं सले लड़की ने छोटे कपड़े पहने क्यों? लड़की रात में घर से बार गई क्यों? अरे शरम करो यार छोटे किसी लड़की के कपड़े नहीं छोटे आपकी सोच है भगवान न करे जो बैंगलोर में हुआ है वो कभी आपके बहन आपकी बेटी के साथ हो ये बत्तमिजी करने वाले लोग किसी दूसरे प्लानेट से नहीं है, ये हमारे यहां से ही है, आपके और मेरे जैसे घरों से ही है, हम सब के बीच में ही घूमते हैं ये दरिंदे, अभी भी वक्त है सुधर जाओ, याद रखना जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवा लड़कियां किसी भी तरह लड़कों से अपने आपको कमजोर मत समझना, अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह काबिल बन सकती हैं आप, ऐसी छोटी और आसान टेक्नीक्स हैं लड़कों को संभालने के इन मार्शाल आर्ट में, किसी के बाप में दम नहीं कि आपकी मर्ज जान देने की कोशिश करें ना तो उसे कहना कि अपनी अड़वाइस को अपने पास रखें, and mind your own business, thank you, जैहिन